पाकिस्तान में ननकाना साहब पर हुए हमले के विरोध में हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारियों ने जिला मुख्यालय पर विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर पदाधिकारियों ने महामहिम राष्ट्रपति महोदय के नाम का सात सूत्रीय मांगों का ज्ञापन अपर जिला अधिकारी प्रभाकांत अवस्थी को सौंपा।
पाकिस्तान में ननकाना साहिब पर हुए हमले का विरोध पूरे देश में हो रहा है। इसी के चलते agra में हिंदूवादी संगठन हिंदू जागरण मंच द्वारा जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान उन्होंने पाकिस्तान विरोधी जमकर नारे लगाए और पाकिस्तान के पीएम इमरान खान का जिला मुख्यालय के सामने पुतला फूंका।
देखिए, हमारा मांग यह है ननकाना साहिब पर जिस तरीके से पाकिस्तान में मुस्लिम कट्टरपंथियों द्वारा हमला किया गया, पत्थरबाजी की गई और ये कहा कि सरदारों को यहाँ पर रहने नहीं देंगे। जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान के अंदर हमारे हिंदू बहन बेटी और हमारे सिख भाइयों पर अत्याचार हो रहे हैं, उनकी बहन बेटियों का आए दिन रोज़ अगवा कर लिया जाता है, उनके साथ ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन कराया जाता है, बलात्कार कराया जाता है, उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता। उसी के उपलक्ष्य में आज हिंदू जागरण मंच के बैनर तले हम लोग जो है डीएम साहब को महामहिम राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन देने के लिए आए थे। हमारी मांग है कि इस तरीके की घटना अगर पाकिस्तान में पुनरावृत्ति होती है तो हिंदुस्तान के अंदर एक भी मस्जिद को हम लोग नहीं छोड़ेंगे किसी कीमत पर।
हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारियों ने एडीएम सिटी प्रभाकांत अवस्थी को भारत के राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन भी सौंपा, जिसमें उन्होंने अपनी सात सूत्रीय मांगों का जिक्र किया।
जिस तरीके से मुस्लिम कट्टरपंथियों द्वारा पाकिस्तान के अंदर आए दिन धर्मांतरण किया जा रहा है, गुरु नानक देव जी की पवित्र जन्मस्थली को पथराव करके उसका नाम गुलाम मुस्तफ़ा रखने की ये लोग मांग कर रहे हैं और आए दिन पथराव कर रहे हैं। वहाँ सिखों की, हिंदुओं की बच्चियों को आए दिन अपहरण करके उनका धर्मांतरण कराकर उनसे निकाह कर लेते हैं ज़बरदस्ती और उनको अगले जगह बेच देते हैं। ऐसे दिन आए दिन प्रतिदिन पाकिस्तान के अंदर 9000 हिंदुओं का नरसंहार हो रहा है, 9000 हिंदू प्रतिदिन वहाँ गायब हो रहा है। आठ करोड़ हिंदुओं से आज वहाँ पे कुछ 16 लाख 17 लाख हिंदू बचा है। इस।
हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारियों का कहना है कि पाकिस्तान में अल्पसंख्यक हिंदुओं की सुरक्षा सुनिश्चित कराई जाए। साथ ही साथ पाकिस्तान में हिंदू बहन बेटियों के साथ जो धर्म परिवर्तन की घटनाएं हो रही हैं, उन्हें रोकने का दबाव भारत सरकार द्वारा बनाया जाए।
जिस तरीके से वो लोग वहाँ पे कार्रवाई कर रहे हैं तो हम लोग भी यहाँ पर उसी तरीके से कार्रवाई करेंगे। अपने सिख भाइयों पर अपने गुरु नानक देव जी की बड़ी आस्था है, 120 करोड़ इस देश के हिंदुओं की पूरी पूरी आस्था है। वो पाकिस्तानी कट्टरपंथी मुसलमान ये न समझें कि ये सिख अकेले हैं, पूरे दुनिया के अंदर सिखों के साथ हिंदू जागरण मंच, पूरा राष्ट्र, पूरा हिंदुस्तान, 120 करोड़ हिंदू कंधे से कंधे मिला करके खड़ा हुआ है। इसका बदला हर हालत में लेगा, हिंदू समाज लेके रहेगा।
हिंदूवादी संगठन ने मांग की है कि ननकाना साहब गुरुद्वारा और मंदिरों की सुरक्षा के लिए पाकिस्तान सरकार पर दबाव बनाया जाए। साथ ही साथ जेएनयू जामिया यूनिवर्सिटी की हॉस्टल पद्धति को तत्काल प्रभाव से बंद कराया जाए। हिंदू जागरण मंच के पदाधिकारियों का कहना है कि अगर ये मांगे पूरी नहीं की गईं तो हिंदू जागरण मंच द्वारा एक बड़ा विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। सी न्यूज के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।